न्याय का हक मिलने तक कॉंग्रेस के ये तमाम नेता नारा लगा रहे हैं न्याय का हक मिलने तक ये सारे नेता राहूल गांधी के साथ मड़ीपूर के लिए निकल पड़े हैं कॉंग्रेस की भारत जोडो यात्रा पार्ट टू के तौर पर आज से मडिपूर के थोबल से राहूल गांधी नियायात्र की शुरुवात कर रहे हैं राहूल गांधी का साथ देने के लिए कॉंग्रेस के तमाम नेताओं के साथ ही राजस्थान के पूर्वसीयम अशोक गहलोत, पूरू डिप्टी सीयम सचिन पाइलेट, पी सीसी चीफ गोविन सिंग डोटासरा और पूरू मंतरी महेंदर जीत सिंग मालविय भी मडिपूर के रिये निकल पड़े हैं आज से ठोगबल मडिपूर से भारत जोडो निया यात्रा की शुरुवात हो रही है राहूल गांधी 15 राजियों से होते हुए 6700 किलोमीटर का सफर तै करते हुए कॉंग्रेस पार्टी के इस राष्ट्रिय जन आंदोलन की अगवाई करेंगे राहूल के मताबिक किसान, मजदूर, दलित, आदिवासी, पिछड़े वर्ग, छोटे व्यापारी, दुकानदार, महिला, पूर्व सैनिक, खिलाडी, शिक्षक, आशा वरकर, आंगनवाडी समू समेत तमाम समाच के हर वर्ग से यात्रा समबाद करेगी इस बार राहूल गांधी पूर्व से पश्चिम तक एक और यात्रा की शुरुवात कर रहे हैं क्योंकि वो उत्तर से दक्षेंड तक की यात्रा पहले ही पूरी कर चुके हैं कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और के वाईराट से सांसद राहूल गांधी फिर से भारत जोडो यात्रा पर निकल रहे हैं हलकी इस यात्रा का नाम भारत जोडो निया यात्रा रखा गया है मणीपूर से शुरू होकर महाराष्ट तक जाने वाली ये निया यात्रा सरसर दिनों में देश के पंदरा राजियों से होकर घुजरेगी यात्रा 110 जिलों को भी कवर करेगी इस दौरान करीब 100 लोग सबाक्षेत्रों को भी कवर किया जाएगा राहुल गांधी की यात्रा ज्यादा तर बस से होगी लेकिन कहीं कहीं पर पैदल यात्रा भी होगी भारत जोडो नियायात्रा मणिपूर, नगालेंड, अरोनाचल प्रदेश, असम मेघाले, पश्चिम बंगाल, बिहार जारखंड, ओडिसा, 36 गड, उत्तर प्रदेश, मंद्यप्रदेश, राजस्थान और गुजरात महराष्टर से होकर घुजरेगी राहुल गांधी की ये यत्रा एक दिन में राजस्थान की भी दो जिलो में 128 किलोमीटर का सफर तै करेगी भारत जोडो पार्ट टू यानि कॉंग्रेस की नियायात्रा को सफल बनाने के लिए अब देश भर के तमाम कॉंग्रेस के नेता और कारिकरता कमर कर चुके हैं आने वाले वक्त में लोगसभा के चुनाओ भी होने हैं ऐसे में राहुल गांधी की ये निया यात्रा कई प्रदेशों में कॉंग्रेस के लिए फाइदे मन भी साबित हो सकती है ब्योरो रिपोर्ट राजस्थान तक ब्योरो रिपोरो राजस्थान तक कर दो प्राजस्थान तक